नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आपके एंकिता मैं ओनलाइन स्टेडी एड़ा के प्लेटफॉर्म पर आप सभी लोगों का स्वागत करती हैं दोस्तों आप मैं एक बार फिर से आपके सामने स्टी के वाटर रिसोर्सेश चेप्टर का सेकंड पार्ट लेकर आई हूँ इस पार्ट में हम लोग दामोदर वैली प्रोजेक्ट हीरा कुन प्रोजाती साथ इस चेप्टर के जो बाकी हुए बज़ी मल्दी परपच प्रोजेक्ट हैं उनके बारे में पढ़ेंगे लास्ट लेक्टर में हम लोगोंने चेप्टर का इंट्रोडक्शन वाटर मैनेज्मेंट और भाकरान अंगल प्रोजेक्ट के बारे में पढ़ लिया था मिना किसी देरी की चप्टे स्टार्ट करते है इस चेप्टर का अगला प्रोजेक्ट है दामोदर वैली प्रोजेक्ट इस प्रोजेक्ट का पहला point आता है इसके construction से संबंधि यानि इस प्रोजेक्ट का निर्मान 1948 में हुआ था जैसा कि हमें मालूम है कि हमारे देश को freedom 1947 में मिला था तो इस प्रकार यह independent India का पहला project है यानि it is first important project of independent India अब यह important क्यों है क्योंकि आजादी के बाद हमारे लिए सबसे बड़ा task था हमारा development यानि कि हमारा विकास और साथ ही साथ हमारे देश की जो population थी उसके लिए अलग-अलग तरह की requirement को fulfill करना जैसे पीने का पानी, electricity और agriculture में सुधाये प्रदान करना ये अलग-अलग तरह के count है साथ आपको पता हो कि जब हमारा देश आजाद हुआ था तो उस समय 90% population agriculture पर dependent थी तो इसलिए इन सब परिसानियों से निकल कर अपने देश को विकास के रास्ते पर लाने के लिए हमारी देश की सरकार ने अलग-अलग तरह की scheme और plannings चलाई और जिसमें सबसे पहला नाम आता है दामोदर बैली प्रोजेक्ट का अब इस टॉपिक का अगला पॉइंट आता है रिबर की कौन सी रिबर पर यह प्रोजेक्ट सिचुएटेड है तो आपका आंसर है दामोदर रिबर दामोदर रिबर is defamed for its uncertain root flood and soil erosion इसके बारे में मैं एक बात बता देती हूँ कि दामोदर रिबर को बैंगॉल का शोग कहा जाता है या बैंगॉल सोरो कहा जाता है इस रिबर को बैंगॉल का शोग क्यों कहा गया because of its uncertain root means कि इस नदी का कोई fix root नहीं है और यह जल्दी जल्दी अपने direction को बदलती रहती है जब कोई भी नदी अपने direction को लगातार बदलती रहेगी तो उसमें flood आने के chances ज़दा होंगे और flood आने के साथ-साथ जब नदी में water flow ज़दा होगा तो उसके through soil erosion भी सबसे ज़द होगा इनी ती इंडिजन्स की वज़े से इस नदी को बेंगॉल का sorrow या बेंगॉल का सोग कहा जाता है जैसे जैसे किसी कमी के कारण कोई बदनाम होता है वैसे ही इन तीनों drawbacks के कारण यह नदी भी Bengal sorrow के नाम से defamed यानी बदनाम है अब इस प्रोजेक्ट का अगला point आता है स्टेट्स यानी इस प्रोजेक्ट के द्रू कौन-कौन से स्टेट को benefit मिल रहा है तो उसमें पहला नाम आता है जार्खंट का और दूसरा नाम आता है वैस्ट वेंगॉल का एक point मैं यहां पर और clear करना चाहती हूं कि इस project को handle करने का काम DVC यानी दामोदल वैली corporation यानी कि DVC इंडियन कोवर्मेंट और बनाया गया एक और नई चैसेन है जो कि इस project को handle करता है मैंने इस project की starting में ही आपको एक point बताया था कि यह independent इंडिया का पहला project है तो बात आती है कि इस field में कौन से देश ने विश्व में सबसे पहले starting की होगी तो उसमें नाम आता ह अमेरिका का अमेरिका में एक 10 6 नदी है और उसमें सबसे पहले multi-purpose projects पर काम करने के की सुरुआत अमेरिका ने की थी चत्व आप यह कह सकते हैं कि विश्व में सबसे पहला multi-purpose projects बनाने का काम अमेरिका ने किया था और उसने इस project को Tennessee नदीबर बनाया था और उसके लिए जो organization बनाया गया था वो TVC था TVC मतलब Tennessee Valley Corporation और इसे से inspired होके freedom के बाद हमारे देश की सरकार ने भी एक प्रयास किया multi-purpose projects बनाने का और उसको handle करने के लिए एक organization बनाया जिसका नाम TVC था मैंने आपको पिछले class में ही बताया था कि जब किसी river का water flow तेज होता है तो dam बना कर उसके flow को रोका जाता है और उसे कई छोटी छोटी नदियों के रूप में divert कर दिया जाता है यानि जब किसी बड़ी नदी में flood आने के chances हो तो उसके पानी को रोक कर उसकी tributaries river के रूप में निकाल दिया जाता है तो इस प्रकाद dam बडर river के कौन सी tributaries river है यानि कि साहयक में दिया है उसमें सबसे पहला नाम आता है बारकर, पोकारो और कौनार अब हमें नजियों की बात की तो दैम की भी बात कर लेते हैं कि इस प्रोजेक्ट में कौन-कौन से डैम बनाए गए हैं तो इस प्रोजेक्ट का अगला पॉइंट आता है कि इस प्रोजेक्ट में पांस डैम बनाए गए हैं यानि तिलहिया, बाल-पहाड़ी और मीथन इन तीनों डैम क का संबन किसे है बारकर रीबर से साथ ही साथ आपके पास दो रीबर और बच गई बोकारो और कोनार तो आगे के डैम आपको याद करने आसान है क्यों क्योंकि बोकारो रीबर पर बोकारो डैम और कोनार रीबर पर कोनार डैम बना हुआ है इस प्रकार आपने 5 डैम्स के पार में पढ़ा जिसमें पहला नाम आता है तिलिया का फिल्बाल पहली और इन यहह बालकर रिवर पे सिच्वेट एंसे अपनी अपनी रिवर पे सिच्वेटेंड है इसको अलग से याद करने की पहर दूरत नहीं है आपको मल्टी परपच प्रोजेक्ट के बारे में एक बात और भी पता होगी कि मल्टी परपच प्रोजेक्ट का में काम पोटेबल वाटर और साथ ही साथ electricity production का है तो जब electricity production की बात हो रही है तो उसके power plant के भी बात कर लेते हैं यानि कि इस project का अगला point आता है कि इस project में जितने power plant बनाए गए हैं उनका नाम जिसमें पहला नाम आता है बोकारो, दूसरा चंद्रापूर और तीसरा दुर्गापूर आपने alphabet में ABCD तो पढ़ाई होगा अब आप यह सोच रहे होंगे कि मैं प्रोजेक्ट पढ़ाते-पढ़ाते ABCD की बात क्यों कर रही है क्योंकि आपको power plant याद भी तो करना है वो कैसे वो इस तरह कि alphabet में A के बा प्रोजेक्ट का last point आता है जो कि मैंने यहां पर नहीं किया है क्योंकि यह point हर एक प्रोजेक्ट में common है वो है objectives का objective in the sense कि इस प्रोजेक्ट से कौन-कौन से benefit मिल रहे है या इस प्रोजेक्ट को बनाने का क्या motive है उसमें सबसे पहला नाम आता है provide potable water यानि हमको पीने योग सुद्ध पानी प्राप्त कराना और दूसरा point आता है facilitate in irrigation यानि इन प्रोजेक्ट के माध्यम से हमको सिचाई में भी सुविधा मिलती है से क्योंकि इन प्रोजेक्ट के थ्रू जो हम ट्रिबूटरी रिवर या लेफ्ट कैनल निकालते हैं वो छोटे-छोटे गाउं शहरों में जाकर irrigation के काम को और आसान बनाते हैं और उसके बाद अगला point आता है electricity यानि इन प्रोजेक्ट के थ्रू हम electricity का भी production आसानी से कर रहे हैं और लास्ट में अगला point आता है economic development इस तरह से हर प्रोजेक्ट के चार अब्जेक्टिव हैं potable water, irrigation, electricity production और लास्ट में economic development जिसको मैं इसी वे में आपको लास्ट लेक्टर में याद करा दिया था और यह सारे objective आपके हर एक topic में common होंगे तो एक बार फिर से दामोदर वैली प्रोजेक्ट को revise कर लेते हैं दामोदर वैली प्रोजेक्ट का निर्मा 1948 में हुआ था यानि हमारी freedom के बाद सबसे पहले बनना वाला multi-purpose project दामदर वैली प्रोजेक्ट था अगला पॉइंट आता है it is the first important project of independent इंडिया यह वही बात हुई और next point आता है कि यह प्रोजेक्ट किस रिवर पर सिच्वेटेड है तो दामोदर वीपर पर और यह रिवर किसके लिए defamed है uncertain route, flood और soil erosion के लिए इस लिए इस रिवर को बैंगल सौरो भी कहा जाता है इसके बाद अगला point आता है कि कौन कौन से state इस project के थूप benefit ले रहे हैं तो उसमें दो state का नाम आता है पहला जारखंट और दूसरा बेस्ट बंगल फिर इसके बाद next point आता है Tributory Rivers का और मैंने आपको बताया था इस project में 3 Tributory River हैं जिसमें और यह सीम नदी के उपल है इसलिए इसको अलग से याद करने की जरूरत नहीं है और last point आता है 3 power plant जिसमें बुकारो चंडरापूर और दुर्गापूर मैंने ABCT से आपको याद करा दिया था और last but not least objective point जो कि सब में common है उसमें मैंने आपको चार चीज बताई थी potable water, irrigation, economic development और electricity production दोस्तों इसके बाद मैं आपको अगले topic पर ले चलती हूँ जो कि हीरा कुन प्रोजेक्ट है हीरा कुन प्रोजेक्ट के बारे में सबसे important बात है कि यह हमारे देश का सबसे लंबा डेम है और इस पिक्चर में आपको आसानी से दिख रहा होगा कि इसकी लंबाई कि इतनी जाता है और यह अपने आप में बहुत विसाल और बहुत बड़ा डेम है तो जिस तरह से आपने भाकरान अंगल को विगजत किया था उसी तरह से आप और यह राकुन प्रोजुट की रूप में याद करेंगे और इस प्रोजेक्ट का अगला पॉइंट आता है स्टेट स्टेट में आपको सिर्फ एक ही स्टेट याद रटना है जो कि उडिसा अब बारी आती है इस प्रोजेक्ट के अगले पॉइंट की कि यह प्रोजेक्ट किस रिपर पे सिटुएटेड है तो यहाँ पर नाम आता है महा नदी बर जैसे मैंने आपको पिछले प्रोजेक्ट में दामोधर के बारे में बताय था कि यह वेंगॉल सौरो है फिर उसी प्रकार महा नदी को भी उरिसा का सौरो कहा जाता है यानि यह नदी भी उरिसा के सोग के रूप में भी बदनाम है और किन कारणों से defamed है तो लिखा है defamed for flood in monsoon season यानि monsoon season में आने वाले flood के करण यह नदी उरिसा में बहुत ही बड़े अस्तर पर तबाही मचा देती है इसलिए इस नदी को उरिसा सोरो के नाम से भी जाना जाता है जब हमने नदी की बात की तो डैम की भी बात कर लेते हैं इस प्रकार इस प्रोजेक का अग़रा point आता है डैम और इस प्रोजेक में दो डैम बनाए गए हैं पहला टीकर पारा और दूसरा नाराज आपके लिए रहत की बात यह है, कि आपको इस project में दू ही डेम याद रखने हैं, पहला टीकरपारा ओर दूसरा नाराज, और जब डेम की बात की, तो नहरों की भी बात कर लेते हैं, यानि अब मैं आपको इस project की next topic की तरफ लेजाती हूँ, यानि की canals, इस प्रोजेक्ट में 3 केनल बनाई गये हैं फहले बोर्ड़काट्र्ड फिर सेशन और संभलपूर्ड बोर्ड़काट्र्ड-सेशन और संभलपूर्ड अब वारियाती है इस प्रोजेक्ट के लास्ट पोइंट के यानि के के तरह आप इस प्रोजेक्स को इस वीवर से कनेक्ट कर सकते हैं प्रोजेक्स का नम हीरा कुण डैम और यह किस नदी पे सिच्वेटड़ है महान अधी पर इस बात को आप ऐसे याद रख सकते हैं कि हीरा एक प्रीशियस जैम्स है यानि कि बहुत कीम्ती रतने हैं और जब य ही महान होने के कारण mohy когда ही महान नदी पर इस प्रोज्ट स्विंद्त के में पॉइंट के सामने रखें और आपको याद कराने की कोश handle तो चलिए एक बार फिर से रिवाइस कर लेते हैं इस प्रोजेक्ट का पहला पॉइंट आता है इस दे लॉंगेस्ट टैम आफ इंडिया यानि भारत का सबसे लंबा डैम है और जब लंबाई की बात आ रही है तो आपको इसकी लंबाई याद रखनी है जो कि 14-15 km है अब बा स्ट्राइब के सीजन में इस नदी में बहुत बाढ़ाती है और ये उडिशा में बहुत बुरी तरह तबाही बचा देती है जब रिवर की बात आई तो डैम के विवाद कर लेते हैं इस प्रोजेक्ट में दो डैम है पहला टीकर पारा और दूसरा नाराज जब डैम की बा आपको इस टॉपिक के अगले प्डर चंबर वैली प्रोजेक्ट की पिरफ ले ज़नल और इस वेला आधा है कि नाइटीन फिल्प्रीट भी इस को स्टार्ट किया गया था और नेक्स पॉइंट जाता है इस प्रोजेक्ट का बेने आता है गादी सागय डैम जोрипिक सिहाँ इसके बाद नैक्स रड़ा कृकर सागय में है इसके बाद जवाहर और taking Tara में यायनी कि इह सोधानकि इस 6 ची देम्स ऊसे करेंगे दो तरके राजस्थान कहां से था चिट्टोर से राना प्रताप सागरड़ेम कहां पर है चिट्टोरगण में और अगले दो ड्राय जवहर सागरड़ेम और कोटा वहराज़व कोटा के नाम से आप याद कर सकते हैं अब इस प्रजेक्ट का लास्ट पर नॉट लिस्ट पॉइंट आता है औजेक्टिव इस पॉइंट में आपको वह चारों पॉइंट याद रखने हैं साथ ही साथ एक पॉइंट जो इस्पेसल है वह यहां पर लिखा प्रजेक्ट के द्वारा किया गया है और साथ ही साथ आपको चार वह अबजेक्टिव जो मैंने आपको पहले ही बताए थे वह डिबल वाटर इरिगेशन एलेक्टिसिटी प्रोड़क्शन और एकोनोमिक डेबलप्मेंट वह याद ही रखने हैं एक बार फिर से इस प्रोड़क्शन नेक्स्ट प्रोड़क्शन एक रिलेटिग और राजस्थान दो स्ट्रेट है उसके बारि आती है यह प्रोड़क्शन कहां पर शिप्रेटेड है तो चंबलर में और जानकारी के लिए मैं बता दू कि यह यह जनापाव की पहाडियों से निकली हुई है ज में दूसरा राना प्रताप सागर दैम जोकी चित्तोहर में है यानि इस पर्जक्रार सागर बने हुए चार दैम से तीन तो राजस्थान में हैं और एक यमपी में हैं साथ ही साथ लास्ट पॉइंट टू प्रिवेंट स्वायल एलोजन मतलब इस प्रोजेक्ट का मेन मोटिफ स्वायल एलोजन के तुरू जो कैमेटी यानि आप दाएं आती है उसको रोकना है अब मैं आपको इस टॉपिक के अगले प्रोजेक्ट पर ले जलती है जिसका नाम है राजस्था में रहते हुए इंद्रगादी कैनल का नहीं जानते तो आप कुछ भी नहीं जानते क्यों क्योंकि यह राजस्थान जैसे डेजर्ट स्टेट के लिए एक बर्दान है और इस प्रोजेक्ट के माधिम से राजस्थान के एक नहीं दो नहीं पूरे नौ जिलों में छोटी छो यह इस गोल्डिन गंगा या उफ डेजर्ट कहा जाता है इस एक इंप्र्टेंट बात है इस महारें मेंद के महाद पीमर इसे प्रवाजल की जाती है और इस प्रोजेक्ट का अगला पॉइंट आता है परपज को बताने से पहले मैं आपको एक बात करना की सपोस्ट का मैप है और यहां पे पंजाब स्टेट है यहां पर हरयाना już पंजाब से गता हुआ राजस्थान के पूरे नौर्थ बिस्ट एडीए में बार्डमेर तक जाता है जो राजस्थान का में डेसर्ट एडिया है वह इसका नौर्थ और वेस्ट को आटें है उसमें नाम आता है गंगा नगर का फिर बीकाने फिर जैसर मेर और फिर बाद मेर यानि इस प्रजेक्ट के माध्यम से इन चार चलों में मुख्य रूप से सुभिधाया पहुचाई जाती है और वह सुभिधाया कौन सी है इरिगेशन की और पोटेबल वाटर की और कहां पे राजस्थान के डेजर्ट वाले एरिये में जो कि थार डेजर्ट का ही एक हिस्सा है अब बारी आती है इस प्रजेक्ट के नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट की वह है सिविन कैनल्स मैंने आपको बताया था कि किसी बड़ी नेहर नदी से छोटी छोटी नदिया और चोटी छोटी नहर निकाली जाती है जिसे लिट कैनल ये ट्रुबूट्री रिवर का नाम दिया जाता है तो इस पेखार इस कैनल से 7 लिफ्ट कैनल निकाले गए हैं और इन 7 कैनल के ध्रो राजस्थान के बाड में जिली तक वाटर सप्लाई पहुचाई जाती है और यह डिस्टेंस है 466 किलो मीटर वैसे तो इंद्रा गांधी कैनल सिस्टम पंजाब से सुरू होके हर्याणा से होत हुए राजस्थान में आती है लेकिन इसका सबसे जादा एक्स्टेंसर राजस्थान में 466 किलो मीटर का है तो एक बार फिर से इस कैनल प्रोजेक्ट यानि गोल्डिन गंगा आफ थार और लाइफ लाइन ऑफ राजस्थान को रिपीट कर लेते हैं इस टॉपिक का सबसे पहला पॉइंट आया था इसका ओरिजिन मैंने आपको बताया था कि इस कैनल प्रोजेक्ट के ओरिजिन पंजाब के रावी और 17 नदी के संगम हरके बैरात से हुई है और इसकी दौरा पहुचाए गई सुविधाओं के कारण इसके कई नाम रखे गए हैं जो इसका आगला पॉइंट है सब टाइटल जिसमें लाइफ लाइन ओफ राजस्थान गोल्डिन गंगा ओफ डेजर इस कानल संबंधी यह पॉइंट आपके भूप में नहीं दिया है लेकिन मैंने अपनी तरब से आपकी समझ को थोड़ा आसान बनाने के लिए इन नोनों पॉइंट का ना होंगे इसमें सबसे पहला नाम अता हर्याना पंजाब और राजस्थान का इसके अगले कोंट में आता है और इसका में औ continually वोऑ जो में पुरे चोंट आंस के निकाली जो और इरिगेशन की फिसलिटी प्रोइट करती हैं साथी साथ इस प्रजेक्ट की एक बिसेस बात और भी है कि इस प्रजेक्ट के माद्यम से हमारे इंडिया और पाकिस्तान के बॉर्डर पे लोगों का रहन सेंड बढ़ गया है क्यों क्योंकि इस डेजर्ट एरिया में जब लो इस प्रोजेक्ट का निर्माट 1971 में किया गया था और इस प्रोजेक्ट की रिगार्डिंग बीशरपूर डैम का जो कि टॉंक जिले के टोड़ा राय सिंग सहर में मनास रिबर पर सिच्वेटेड है और इस प्रोजेक्ट के तुरू सवाई मादोपूर जिले में इरिगेशन फेसल्टी साथ ही साथ जरपूर सिटी अजमेर केकड़ी वाँ अन्य जगों पर पोटेबल वाटर प्रोड़ करा जाता है इस लिस्ट में अगला नाम आता है सोम अंबा और कमला प्रोजेक्ट की इस प्रोजेक्ट में डैम का कंस्ट्रक्शन सोम नदी पर किया ग इस प्रोजेक्ट के मादेम से जाती girl कि कि लिस्ट की नाम आता है इस प्रोजेक्शिट के सरदार सरवर र कर आए should की नर्मदा नदी पर सिचुएटेड़ है इस देम को इस प्रोजेक्ट से कनेक्ट करने का एक आसान तरीका है इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बताती हूं कि सरदार लोग बहुत ही नरम और पॉलाइट नेचर के होते हैं यानि कि सरदार सरवर दैन कौन सी नदी पर सिचुएटेड़ है नर्मदा नदी पर और यह किस प्रोजेक्ट के रिगार्डिंग बनाए गया है नर्मदा प्रोजेक्ट के रिगार्डिंग बनाए गया है Dear students, इसे के साथ मैंने इंडिया के साथ साथ राजस्तान में चल रहे मल्ली परपज प्रोजेक्ट्स के बारे में आपको बताया और अपनी पूरी कोशिस की है कि साथ में परते परते आपको ये प्रोजेक्स याद भी हो जाए जहां मुझे लगा, महाँ पर मैंने आपको टुट के माधिम से ये चीज़े आसान तरीके से याद कराने की कोशिस की साथ ही साथ आपकी बुक में ये प्रोजेक्स बहुत ही डिटेल में दिये गए हैं पर मैंने पूरी कोशिस की कि इसके मेन में पॉइंट को इस तरह से आपके सामने ला सको और आपको ये टॉपिक याद करा सको और इसके साथ ही आपके दिमाग में जो SST को लेके phobia है उसको दूर हटा सको अगर आपको ये मेरा प्रयास अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर मेरे इस lecture के रिगार्डिंग आपके कोई suggestion है तो उसे comment box में जरूर लिखें आपका ये effort ही हमें motivation देता है इसी के साथ lecture complete करते हैं बाइ बाइ टेक कियर हवा नाइस टाइम और हमारी सभी अपकमिंग अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें तिल देन कीप वाचिंग थैंक यू वन्स अगें